Polarization. तो अब हम जो लेक्चर के स्टार्ट में, टॉपिक के स्टार्ट में जो क्वेश्चन पूछा गया था उसका आंसर करने के काबिल काबिल हो गए हैं। What happens to a piece of material when it is placed in electric field. अगर आप डायइलेक्ट्रिक या कोई भी PolarMolecule अगर मटेरियल आप प्लेस करते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड में तो क्या होगा? तो दो सूरतें हैं। एक ये है कि अगर आपके पास एटम न्यूट्रल है तो उसमें Dipole इंड्यूस हो जाएगी, ये हमने देखा। और अगर आपके पास PolarMolecule है जिसकी पहले से पोलैरिटी है और वो Dipole उसमें है, तो वो क्या करेगा, रोटेट होना शुरू करेगा या उसमें टॉर्क पैदा हो जाएगा और वो अलाइन होना कोशिश करेगा, tends to align with electric field. तो दोनों सूरतों में हम देख रहे हैं कि आपके पास एक पहली केस में Dipole इंड्यूस हो जाएगी, जो एंड रिजल्ट क्या हमारे पास, और वो Polarization है। और हमारे पास दूसरे केस में PolarMolecule है तो वो भी पोलराइज रहेगा, लेकिन उसकी अलाइनमेंट जो है वो इलेक्ट्रिक फील्ड की तरफ होना शुरू हो जाएगी, जैसा कि हमारे पास पहला केस है। तो पहले केस में भी जो Dipole इंड्यूस होगी वो in the direction of electric field है, और दूसरे केस में भी जो Dipole होगी उसकी डायरेक्शन इलेक्ट्रिक फील्ड के अलोंग हो जाएगी, ठीक है, टेन टू अलाइन। तो, तो एंड रिजल्ट मैंने बताया दोनों केसेस में सेम है, a lot of little dipoles pointing along electric field. ये है दोनों का, दोनों सिनेरियो का एंड रिजल्ट है, बेशक आपके पास न्यूट्रल एटम्स हो या आपके पास PolarMolecules हो। A lot of little dipoles pointing along electric field, external electric field है, तो इस सिचुएशन को हम कहते हैं the material become polarised. तो हमारे पास काफ़ी सारी छोटी छोटी Dipole हों, वो अगर अलाइन है आपके पास इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में एक सिमत में अलाइन है, तो हम कहते हैं कि मटेरियल हमारे पास पोलराइज हो गया। तो यहाँ पे एक क्वांटिटी है जो अब Polarization है, वो मैं डिफाइन करता चलूँ। तो है dipole moment per unit volume. तो पर यूनिट वॉल्यूम आपके पास जो dipole moment per unit volume है, इसे हम कहते हैं Polarization. कुछ मटेरियल ऐसे भी होते हैं जिसमें अगर आप इलेक्ट्रिक फील्ड ऑफ कर दें तो उसमें जो Polarization स्टिल रहती है, उसे हम कहते हैं polarization freeze in in some materials. तो वो ये एक भी सिनेरियो हो सकता है। एक तो क्या न्यूट्रल एटम है, वो आपने अप्लाई किया इलेक्ट्रिक फील्ड, तो जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई की तो वो Dipole इंड्यूस हो गई, लेकिन जैसे आपने इलेक्ट्रिक फील्ड हटाई या ऑफ की तो दोबारा न्यूट्रल एटम में Dipole इंड्यूस ख़त्म हो गई, इंडक्शन। लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जिसमें आपके पास इलेक्ट्रिक फील्ड ऑफ करने के बाद भी Polarization रहती है। तो जिस मर्जी सिनेरियो से पैदा हुआ है, बनी है Polarization, तो लेकिन उसका एंड रिजल्ट सेम है। तो इसके बाद हम जब डिस्कस करेंगे नेक्स्ट टॉपिक, तो हम देखें कि इस Polarization की वजह से असल में इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी। हमने Dipole मोमेंट की पिछले, पिछले चैप्टर में Dipole मोमेंट की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड देखी हुई है, तो हम देखेंगे कि एक Polarization जो एक वेक्टर क्वांटिटी है वो किसी भी तरीके से हुई है, इस तरीके से, इस तरीके से, किसी भी तरीके से हुआ, हम समझेंगे Polarization पहले से मौजूद है। तो अब आपकी बताएं कि इस पोलराइज मटेरियल की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है। तो टॉपिक यहाँ पर ख़त्म हो जाता है, लेकिन उससे पहले हम आ, कुछ प्रॉब्लम डिस्कस कर लें। एक प्रॉब्लम तो हमारे पास ये है, energy of an ideal dipole.
तो अगर आपके पास एक डाइपोल है जो मैंने यहाँ पे शो की हुई है, वो आपने उसको इलेक्ट्रिक फील्ड में प्लेस किया हुआ है, ये डाइपोल है और उसको हमने इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर प्लेस किया हुआ है। ये डाइपोल का पॉजिटिव चार्ज है, ये नेगेटिव चार्ज है और ये डाइपोल एक एंगल थीटा बना रहा है इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ। तो अब क्वेश्चन ये है कि इसकी एनर्जी क्या होगी। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि अगर आपके पास इलेक्ट्रिक फील्ड पोल जो डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन ये है, तो अगर आप इसे रोटेट करते हैं सम एंगल इस तरफ रोटेट करते हैं, एंटी अलाइन करने की कोशिश करते हैं, तो आपको इसमें एनर्जी पुट करनी पड़ेगी। तो अगर आप स्मॉल डी थीटा से इसको रोटेट करते हैं, टॉर्क अप्लाई करते हैं, रोटेट करना है थीटा से, जो टॉर्क अप्लाई किया तो आपको इतनी एनर्जी इसमें पुट करनी पड़ेगी सिस्टम में। तो अब अगर ये आपके पास क्या होगी, अगर आपके पास इनिशियल थीटा थीटा आई है और फाइनल आपके पास थीटा एफ है, तो इतनी रोटेशन करने के बाद जो एनर्जी होगी वो चेंज एनर्जी है। तो यहाँ पे जब पहले से उसकी कॉन्फ़िगरेशन थी वो है इनिशियल एनर्जी, और फाइनल कॉन्फ़िगरेशन में जब आपने एनर्जी पुट करके उसको लेके आए हैं तो वो होगी फाइनल एनर्जी। तो इन दोनों का एनर्जी डिफरेंस आपको मिल जाएगा अगर मैं इन स्मॉल अमाउंट ऑफ वर्क्स को सबको एडअप कर दूं और वो हमारा काम करें इंटीग्रेशन। तो इंटीग्रेशन में T delta d theta tau tau d theta, tau की जगह पे मैं पुट कर दूँ पी ई साइन थीटा। तो पी ई साइन थीटा यहाँ पे जो मैंने Dipole मोमेंट भी कांस्टेंट ली है और हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड भी मैंने कांस्टेंट ली है जो जिसमें ये डाइपोल प्लेस किया गया, तो वो इंटीग्रेशन से बाहर आ जाएगा, इंटीग्रेशन अंदर चली जाएगी। तो यहाँ पे जब आप इसको इंटीग्रेट करेंगे तो आपके पास ये रिजल्ट आएगा। तो एंड रिजल्ट लिमिट पुट करने के बाद P into cos theta I minus cos theta F. तो जैसे कि पोटेंशियल एनर्जी होती है हमारी ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी, कि आप चाहें तो आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपने हाइट्स कहाँ से मेजर करनी है, जहाँ से आप रेफरेंस डिफाइन करें कि आपने यहाँ से हाइट्स मेजर करनी है तो तो वो आपका बन जाता है रेफरेंस पॉइंट। तो जो हाइट मेजर करेंगे आप कोई भी रेफरेंस एक चूज़ करने के आ, कर सकते हैं आप। तो जैसे आप हमारे पास ग्रेविटेशन में जो रेफरेंस होता है वो होता है ग्राउंड, और हम जैसे थ्योरेटिकल में थ्योरी में जो पोटेंशियल एनर्जी के रेफरेंस लेते हैं इन्फिनिटी। तो लेकिन आपके पास एक चॉइस हमेशा रहती है पोटेंशियल एनर्जी और पोटेंशियल केस में कि आप रेफरेंस चूज़ कर सकें। तो इसमें भी हमारे पास चॉइस मौजूद है कि हम रेफरेंस चूज़ कर सकें। तो मैं रेफरेंस ले लेता हूँ कि पहले जो Dipole मोमेंट की वो वो है पोजीशन है वो है इसके बिल्कुल परपेंडिकुलर है, यहाँ पे ये Dipole मोमेंट है एग्जैक्टली इसके परपेंडिकुलर है। तो ये हमारे पास जब कॉस नाइन्टी हो जाएगा तो वो ज़ीरो हो जाएगी हमारे पास इनिशियल जो का एनर्जी है। और ये हम आपके पास जो फार्मूला बन जाएगा potential energy is equal to minus P E cos theta is equal to minus P dot E. तो पहले हम पोटेंशियल डिफरेंस की की टर्म में बात कर रहे थे, लेकिन जैसे आपने रेफरेंस डिफाइन किया तो अब फिर आप एब्सोल्यूट एनर्जी की बात कर सकते हैं। तो हमारी Dipole की जो एनर्जी है अगर आप उसे प्लेस करते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड में तो है माइनस पी डॉट ए। तो माइनस यहाँ पर होने का फिजिकल मीनिंग ये है कि अगर आपके पास जो Dipole है और वो पहले से अलाइंड है in the direction of electric field तो उसकी एनर्जी ज़ीरो आपके पास उसकी एनर्जी कम होगी, ज़ीरो तो नहीं, ज़ीरो तो हमने परपेंडिकुलर असाइन किया है, तो उसकी एनर्जी कम होगी, लेकिन जैसे आप उसको रोटेट करके एंटी पैरेलल करेंगे तो आपको एनर्जी उसमें प्रोवाइड करना पड़ेगी। तो जो anti parallel to electric field होगी उसकी एनर्जी ज़्यादा होनी चाहिए। तो इस वजह से जब ये Dipole और इलेक्ट्रिक फील्ड एंटी पैरेलल होंगे तो आपको यहाँ से पॉजिटिव टर्म मिलेगी, और जैसे ही वो पैरेलल होंगे तो आपको मिलेगा यहाँ पे negative. Problem number nine, problem number nine है हमारे पास Griffiths में कि आपके पास यहाँ पे एक चार्ज पड़ा हुआ है क्यू, और यहाँ पे Dipole मोमेंट पड़ी हुई पड़ी हुई है, और क्यू हमारा क्यू और पी Dipole मोमेंट के दरमियान में जो डिस्टेंस है वो आर है, और आर वेक्टर जो है वो पॉइंट कर रहा है क्यू से आर की तरफ, जो ये डायरेक्शन आपको यहाँ पे नज़र आ रही है। और Dipole मोमेंट are के साथ एक एंगल बना रही है थीटा, तो आर का यूनिट वेक्टर आपको मिलेगा यहाँ पे, तो इसके साथ इसका एंगल है थीटा। तो ये कॉन्फ़िगरेशन है हमारी इनिशियल। हमसे ये पूछा गया है कि फोर्स ऑन पी क्या है, फोर्स ऑन पी। तो अगर आप एक Dipole मोमेंट इलेक्ट्रिक फील्ड में रख देते हैं तो उसका हमारे पास फार्मूला मालूम है कि ये फार्मूला हमारे पास है जो हमने अभी लेक्चर में ड्राइव किया। तो ये है पी डॉट डेल ई, तो F is equal to P dot del E. तो ये पी हमारे पास है, ये Dipole मोमेंट जो हमने इलेक्ट्रिक फील्ड में किया। तो इलेक्ट्रिक फील्ड ये किसकी इलेक्ट्रिक फील्ड में रखी है, तो ये एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड है। तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड किसकी है असल में, क्यू की। तो ये यहाँ पे आएगा क्यू की इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से Dipole मोमेंट पे क्या फोर्स अप्लाई हो रही है, ये बेसिक क्वेश्चन है। तो पी हमारे पास Dipole मोमेंट इसी की आएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी चार्ज की, क्योंकि ये इसकी चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पे अप्लाई हो रही है, तभी वो उसकी वजह से फोर्स है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है चार्ज की पॉइंट चार्ज की वजह से one over four by epsilon naught Q over R square, और डायरेक्शन होती है इसकी रेडियल। तो अब अगर आप इसको आर वेक्टर को यूनिट वेक्टर को लिखना चाहें, अगर मैं कार्टेशियन कोऑर्डिनेट में इसको चेंज करूं तो आर यूनिट वेक्टर होगा is equal to R vector divide by r magnitude. तो नीचे मैं यहाँ से इसको आर वेक्टर की आर कैप की जगह पे आर हेड की जगह पे मैं आर वेक्टर और आर पुट कर सकता हूँ। नीचे आर क्यूब बन जाएगा जो कि आपको यहाँ नज़र आ रहा है, और ऊपर हमारे पास है एक्स वेक्टर है, तो ये साफ आपको एक्स वेक्टर नज़र आ रहा है। तो मैं दोबारा आपको याद करा दूं कि स्फेरिकल और कार्टेशियन कोऑर्डिनेट में रिलेशन होता है x square plus y square plus z square और इसका होता है स्क्वायर रूट। ठीक, तो ये मेरे पास आर की वैल्यू है यहाँ पे। तो मैंने यहाँ पे लिखा कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम है। तो अब मैंने अब इस ऑपरेटर को इवैल्यूएट करना है। तो Dipole मोमेंट मेरे पास है, मैं अगर इन दोनों का डॉट लेता हूँ तो ये पार्शियल ओवर पार्शियल एक्स है, मैंने इसको सिर्फ कर्ली एक्स लिखा हुआ है, तो ये बेसिकली है पार्शियल ओवर पार्शियल एक्स है, ये पार्शियल ओवर पार्शियल वाई है, पार्शियल ओवर पार्शियल जी है। तो शॉर्ट हैंड नोटेशन मैंने यूज़ की है ताकि हमें हम जल्दी से स्टेप कर लें। तो इसमें मैंने देखें इसमें सिर्फ एक कंपोनेंट लिया है, तो अगर आप एक कंपोनेंट की बात करें वो एक्स के साथ, वो मैंने सिर्फ यहाँ पे लिखा हुआ है। अगर वाई कंपोनेंट लेंगे तो आपके पास एक्स की जगह पे यहाँ पे वाई आ जाएगा। जेड कंपोनेंट की बात करेंगे तो आपके पास जेड की जगह पे यहाँ पे एक्स की जगह पे जेड आ जाएगा। तो सिर्फ हम बात कर रहे हैं एक्स कंपोनेंट की, तो ये पूरा ऑपरेटर आपके पास एज it is आएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड की जगह पे आ जाएगा आपके पास इलेक्ट्रिक फील्ड का एक्स कंपोनेंट। तो तीनों डेरिवेटिव बेसिकली अप्लाई होंगे। पहला डेरिवेटिव क्वोशेंट रूल यूज़ करेगा क्योंकि ऊपर भी एक्स है नीचे भी एक्स स्क्वायर है। दूसरा डेरिवेटिव ज़्यादा सिंपल है, वो क्वोशेंट रूल यूज़ नहीं होगा हमारे पास, उसमें सिर्फ पावर रूल यूज़ होगा क्योंकि हमारा वाई स्क्वायर सिर्फ नीचे ही मौजूद है। और तीसरा तीसरा है डेरिवेटिव, वो भी वाई की तरह सिर्फ एक जेड की आपके पास टर्म आएगी। तो इसकी वजह से आपके पास दो टर्म आएंगी, इसकी वजह से एक आएगी, इसकी वजह से भी एक आएगी। पी एक्स चूँकि पीछे है इसके ऑपरेटर के, तो ये बैक साइड पे ऑपरेट नहीं होता, तो जो वैल्यू हमारी डेरिवेटिव इस ऑपरेटर के सामने आएगी इस पे, इसी पे ही अप्लाई होगा। तो पार्शियल ओवर पार्शियल एक्स इस पे अप्लाई होगा, पार्शियल और पार्शियल वाई इस टर्म पे अप्लाई होगा, पार्शियल और पार्शियल जी इस टर्म पे अप्लाई होगा। तो आप अगर अप्लाई करें इसे, ये सिंपल डेरिवेटिव है, इसमें एक क्वोशेंट रूल यूज होगा और दूसरा हमारे पास पावर रूल यूज होगा। तो आप देखेंगे कि आपके पास जो एक्स कंपोनेंट आया है वो आया है ये। तो मैंने जैसे बताया कि एक्स की आपके पास दो टर्म्स आएंगी, एक टर्म ये है और दूसरी टर्म आपके पास एक्स की ये है, और वाई की टर्म आपके पास सिंगल आएगी, जेड की आपके पास टर्म सिंगल आएगी। तो अगर मैं इसको जनरलाइज करना चाहूँ तो मैं देख सकता हूँ कि अगर मैंने एक्स कंपोनेंट की अगर बात करूँ तो यहाँ पे मोमेंटम का एक्स कंपोनेंट आता है और यहाँ पे आता है एक्स कंपोनेंट पोजीशन का। तो अगर मैंने यहाँ पे वाई कंपोनेंट लिया होता तो यहाँ पे आ जाता पी वाई और यहाँ पे आ जाता वाई, और अगर मैंने यहाँ पे जेड कंपोनेंट लिया होता तो यहाँ पे आ जाता पी जेड और यहाँ पे आ जाता जेड, थ्री जेड। तो इस वजह से इसको हम जनरलाइज कर लेते हैं। और ये हमारे पास दरमियान में क्या है, ये डॉट प्रोडक्ट है, ये बेसिकली पी डॉट आर है। तो डॉट प्रोडक्ट इसकी फॉर्म में लिख लें आप। तो यहाँ पे मेरे पास आ गया तीनों कंपोनेंट की अगर मैं बात करूँ इकट्ठा, तो ये तीन कंपोनेंट आ गए इकट्ठा, और यहाँ पे तीन कंपोनेंट आ गए इकट्ठा, और ये रहा मेरे पास डॉट प्रोडक्ट। तो ये एफ ऑफ एक्स के इक्वल है। अगर आप सिर्फ इसकी एक्स की का बात करें तो एक्स कंपोनेंट आपका ये बन जाएगा। तो यहाँ पर भी आप, आ, पी डॉट आर ले लेंगे फुल, यहाँ पे सिर्फ एक्स कंपोनेंट आ जाएगा और यहाँ पर भी सिर्फ एक्स कंपोनेंट आ जाएगा। तो जहाँ जहाँ पर वेक्टर्स हैं, ये तो इसका रिजल्ट तो एट एंड स्केलर है, तो जहाँ जहाँ पे वेक्टर्स हैं, वेक्टर की जगह पे हमारे पास अगर एक्स पुट कर दें उस क्वांटिटी का कंपोनेंट, तो पी की जगह पे पी एक्स पुट कर दें, आर की जगह पे उसका एक्स कंपोनेंट पुट कर दें, तो हमारे पास कॉरस्पॉन्डिंग ये रिजल्ट बन जाएगा। तो ये रही हमारे पास फोर्स। ये फोर्स है, अगेन मैं बता दूं कि क्यू की वजह से Dipole मोमेंट पे अप्लाई हो रही है, क्योंकि Dipole मोमेंट किसकी फील्ड में रखी हुई है, क्यू की वजह, क्यू की फील्ड में। तो Dipole मोमेंट पे जो क्यू अप्लाई कर रहा है फोर्स, असल में वो ये है। अब इसका कन्वर्स क्वेश्चन पूछा जाए, और कन्वर्स क्वेश्चन ये है कि फोर्स ऑन क्यू, कि वो फोर्स क्या है जो हमारे पास जो Dipole मोमेंट यहाँ पे रखी हुई है ये, और ये अप्लाई कर रही है फोर्स एक चार्ज के ऊपर जो कि हमारे पास है आर डिस्टेंस अवे। तो ये रहा मेरे पास यहाँ पे, और ये मेरा पास है चार्ज ये क्यू, तो ये है क्यू और ये है मेरे पास पी, ये एंगल है थीटा। तो अब आप Dipole मोमेंट की वजह से क्यू पे क्या फोर्स है, तो ये क्यू पे जो फोर्स अप्लाई होगी इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से अप्लाई होगी। तो यहाँ पर क्यू की पोजीशन पे हम इलेक्ट्रिक फील्ड लेंगे Dipole मोमेंट की वजह से। तो Dipole मोमेंट की इलेक्ट्रिक फील्ड की इलेक्ट्रिक फील्ड होती है ये। तो पहले हमने आ, देखना था कि Dipole मोमेंट पे अगर आपने फाइंड की थी फोर्स, तो हमने देखा था वो किसकी फील्ड अप्लाई हो रही है इसकी, तो वो क्यू की अप्लाई हो रही थी। अब हमने क्यू पे देखनी है फोर्स की, फोर्स क्या है, तो हम देखेंगे उसके जो सराउंडिंग है उसकी वजह से कौन सी फील्ड अप्लाई हो रही है, और वो सिर्फ Dipole मोमेंट है। तो Dipole मोमेंट की वजह से यहाँ पे जो फील्ड होगी वो हम यूज़ करेंगे। तो Dipole मोमेंट की फील्ड होती है ये, ये हम चैप्टर नंबर थ्री से जानते हैं कि is equal to one over four pi epsilon naught one over r cube three into P dot r r hat minus P. तो सिंपल अब ये है कि हमने सिर्फ इस रिजल्ट के लिए इसको जनरलाइज करना है। मैंने जैसे बताया था आपको कि जो हमारे पास आर है वो क्यू से मोमेंटम इसकी तरफ है Dipole की तरफ, जबकि हमें अब अप्लाई करनी है फोर्स और हमें चाहिए पी से क्यू की तरफ। तो पी से क्यू की तरफ आप अप्लाई करने के लिए आर माइनस कर दोगे, तो आर हैट माइनस, तो आर हैट माइनस, क्योंकि अब हम फोर्स देख रहे हैं पी से क्यू पी की फील्ड देख रहे हैं। तो वो अगर आप सिर्फ आर की फॉर्म में लिखेंगे तो माइनस are बन जाएगा, यहाँ पर भी माइनस are आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ये। और ये रहा मेरे पास इलेक्ट्रिक फील्ड। Dipole की वजह से, Dipole जो इस पॉइंट, जो पॉइंट है क्यू का, उस पर ये जो Dipole रखा हुआ है इसकी फील्ड क्यू पॉइंट पे ये है, ठीक है, ये है ये क्यू पॉइंट पे। तो जब आपको एक पॉइंट पे क्यू मिल गया तो आप सिर्फ क्यू इलेक्ट्रिक फील्ड मिल गई तो आप उससे सिर्फ क्यू मल्टीप्लाई करोगे तो ये फोर्स होगी। तो अगर जब आपके पास इलेक्ट्रिक फील्ड मिल गई किसी पॉइंट पे, आप उसे क्यू मल्टीप्लाई कर दें तो आप बता सकते हैं कि फोर्स के ऊपर क्या है। तो यही हम जो स्टार्टिंग में, थर्ड चैप्टर के भी स्टार्ट में मैंने आपको बताया था, सेकंड चैप्टर में भी, कि हमारा sole purpose electric field find करना होता है एक पॉइंट पे। जब आपको इलेक्ट्रिक फील्ड मिल गई तो आपको पूरी उसके ऊपर फोर्स मिल गई, फोर्स मिल गई तो एक्सेलरेशन मिल गया, एक्सेलरेशन मिल गया तो आपके पास पूरी काइनेमेटिक्स आ गई। इस में एक चीज़ का लाजमी ध्यान रखना है ये कि आपने फील्ड कौन सी लेनी है। तो अगर चार्ज बैग में फोर्स फाइंड करनी है तो चार्ज की अपनी वजह से फील्ड फोर्स नहीं लेनी, क्योंकि चार्ज अपना फील्ड नहीं लेनी, तो चार्ज अपने ऊपर फोर्स अप्लाई नहीं कर सकता, ठीक है। और अगर आपने Dipole पे फोर्स लेनी है तो Dipole की अपनी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड कंसीडर नहीं करनी, ठीक है, वो एक्सटर्नल होगी। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है और ये इस पूरे चैप्टर में आपको इस चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा।